हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बहुत टेस्टी से नाश्ता बनाने वाली हूँ और जो खा के आपका भूख भी मिटता है और मन भी भर जाता है। तो आप इस तरह से बनाइए फटाफट कचौड़ियाँ। तो ये कचौड़ी बहुत खस्ता बनते हैं और आप जितना समय तक चाहो ना, ये खस्ता ही बने रहते हैं, कुरकुरी रहते हैं। जिसके लिए आटा ले रहे हैं, नॉर्मल आटा है जिसमें हम रोटी बनाते हैं जिससे। तो ये दो कटोरी आटा मतलब ये 500 ग्राम आटा हमने ले लिया है, ठीक है। इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। आटा हेल्दी होता है, मैदे से आप बना सकते हो लेकिन मैदा हेल्दी नहीं होता है, तो इसलिए आटा मैं ज़्यादा कहूँगी कि आटे से ही बनाइए। नमक डाल दिया है थोड़ा सा और इसमें डालेंगे तीन चार चम्मच घी। तीन चार चम्मच पहले डाल के हम देखेंगे कि भाई हो गया है कि नहीं हो गया, इतने में खस्ता करना है हमें। तो इस तरह से करेंगे तो मुट्ठी बाँध के देख रहे हैं तो देखो बिल्कुल हो जा गया है ये। अब हमें चार चम्मच घी में बिल्कुल हो गया, पाँच चम्मच लिया था, एक चम्मच बच गया है। आधी कटोरी पानी ले रहे हैं हम। अगर हमें लगेगा कि थोड़ा सा पानी और लगेगा तो पानी और ले लेंगे, लेकिन अभी तो फ़िलहाल आधी कटोरी से ही हम आटा गूँथ के तैयार करें। सॉफ्ट आटा तैयार करेंगे। सॉफ्ट क्या, नॉर्मल जो हम रोटी बनाते हैं ना, सेम वही रहेगा, बाकी इसमें कुछ नहीं आपको करना है आटे में। तो देखिए आटा हमने तैयार कर दिया है और इसे रख देते हैं ढक के। ढक के रखने के बाद इसे दस दिन, दस पंद्रह मिनट छोड़ देते हैं, बाकी तैयारी कर लेते हैं। तब तक आटा सेट हो जाएगा। थोड़ा सा ऊपर से रिफाइन ऑयल लगा देते हैं। रिफाइन ऑयल घी जो आपको अच्छा लगे वो लगा सकते हो। तो ये सेट होने तक रखते हैं। इसके अलावा ले रहे हैं ये चना का सत्तू है, तो चना की कचौरी बना रही हूँ। तो चना सत्तू, अदरक लहसुन और इसमें और अदरक लहसुन हरी मिर्च की कुटी हुई थोड़ा सा एक चम्मच डाल दिया। नमक स्वाद अनुसार, अजवाइन ज़रूर इसमें ऐड करेंगे। तो थोड़ी सी अजवाइन एक चौथाई चम्मच क्रश करके डाल रहे हैं। इसके अलावा हम डाल रहे हैं ये दरदरी कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी धनिया पाउडर आधा चम्मच, जीरा पाउडर एक चौथाई चम्मच। और ये जो भरुआ वाला मरचा अचार वाला होता है ना, उसका मसाला ऐड कर रहे हैं। इससे बहुत टेस्टी हमारी कचौरी बनने वाली है। तो ये ज़रूर ऐड कर दीजिए अगर है तो, और नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसमें अचार का मसाला ऐड करिए। तो मैं अचार का मसाला भी ऐड करने वाली हूँ। तो दो चम्मच पहले हम इसमें डाल देते हैं, थोड़ा सा ही तो खट्टा हो जाएगा। बस इसे मिला देते हैं। आप इसमें चाहो तो प्याज भी ऐड कर सकते हो, लेकिन फ्रेंड्स जब हम प्याज इसमें ऐड करेंगे ना तो हमारी जो कचौरी बनेगी तो लंबे समय तक जो ये कुरकुरी बनी रहती है ना, मतलब <laughs> खस्ता बना रहता है, वो चीज़ नहीं रहता है लंबे समय तक। तो इसलिए मैं इसमें प्याज नहीं डाल रही हूँ। थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं और फुलाने के लिए मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा इसमें बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा जो होता है ना वही है, बिल्कुल थोड़ी सी एक चुटकी से थोड़ा सा ज़्यादा हमने ऐड किया। और देखिए मैं इसे लड्डू बना के दिखा रही हूँ। तो ये लड्डू बन जाने तो हमारा बिल्कुल ये सत्तू वाला तैयार हो चुका है, जो फीलिंग है ये।
और इसे बर्तन में रख के ढक के छोड़ देते हैं। तो मसाले भी हमारे तैयार हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई रखते हैं जिसमें बनाऊंगी सब्जी, कचौरी और सब्जी बना रही हूँ। तो मैं आलू की सब्जी बनाऊंगी। तो रिफाइन ऑयल, सरसों ऑयल डाल दिया, दो चम्मच जीरा, हींग, मेथी और थोड़ी सी सौंफ, तेज पत्ता एक, दो बारीक कटी हुई प्याज इसमें ऐड कर दिए हैं और इसके साथ दो तीन हरी मिर्च हमने डाला है इसमें, आप देख सकते हो दिख रहा है। तीन आलू है, इसे क्या करेंगे, बड़े साइज़ का है तो तीन है, वैसे अगर छोटे साइज़ का है तो आप थोड़ा सा मतलब इसे ज़्यादा कर दिए, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा आलू की सब्ज़ी बना सकते हो जैसी आपकी फैमिली है। और ये देखिए तीन आलू, बस हमें इसे क्या काटना नहीं है, तोड़ना है। थोड़ी सी डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर और ये मिक्स मसाला, इसमें सारे मसाले मिले हुए हैं तो एक चम्मच इसे हमने ऐड कर दिया है। जैसे धनिया, जीरा, मिर्च, सारे मसाले इसमें मिला के मैं रखती हूँ। आधा चम्मच डाल रहे हैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो तीखा नहीं होता है लेकिन बड़ा अच्छा कलर आता है। अब हम इसमें डाल देते हैं आलू। अगर आपके पास टमाटर है तो टमाटर भी डालिए, पर आजकल टमाटर बहुत महंगे हो रहे हैं तो बिना टमाटर का भी बना लीजिए। नमक स्वाद अनुसार और उलट पुलट करके थोड़ा सा इसे भून देंगे, उसके बाद पानी ऐड करेंगे। कचौरी सब्जी बहुत फेमस है दिल्ली में, तो खासकर बिना सब्जी का कोई कचौरी नहीं बनाता है, हर दुकान पे कचौड़ी सब्जी मिलते हैं। लेकिन जहाँ तक मैं कहती हूँ कि मतलब कई चीज़ें होते हैं, चना भी बना सकते हो, छोले भी बना सकते हो। तो अब फ्रेंड्स इसमें पानी ऐड कर दे रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है, बस थोड़ा ही डालना है कि मतलब जितने में हमारी कचौरी खाने में मज़ा आए, तो कम ही तरी बनाएंगे। तो बिल्कुल सिंपल सी सब्ज़ी बना रही हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर मैं इसमें मसाले वगैरह ऐड कर दी तो फिर उधर कचौड़ी में मसाले और इसमें मसाले फिर ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए मैं बहुत सिंपल वाली सब्ज़ी बना रही हूँ, जो रोज़ घर में डेली बनता है लगभग वही है। थोड़ी सी इसमें डाल देते हैं गरम मसाला, क्योंकि हमने इसमें कोई मसाला नहीं ऐड किया था ना, जैसे कोई लवांग इलायची, तो थोड़ी सी गरम मसाला ऐड कर दिए, धनिया की पत्ती डाल के, और अब गैस कर देंगे बंद और हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। तो अब सब्ज़ी हम गैस बंद कर दिए तो सब्ज़ी साइड में रखेंगे। अभी हमारी कचौड़ियाँ बाकी है तो सब्ज़ी हो गई ना। अब पहले सब्ज़ी बना लेंगे तो कचौड़ी बनाएंगे, तब हम गरम गरम खाएंगे, ठीक है। और ये देखिए आटा भी बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे मसल देंगे आटे को, क्योंकि इतने देर से रखा हुआ था और सेट भी बहुत अच्छे से हो गया आटा। तो आप इस तरह से मसल दीजिए थोड़ा सा। अब आप जैसा आपको कचौड़ी पसंद है, बड़ा छोटा साइज़, उस तरह से आप बना लीजिएगा। तो इस तरह से एक नींबू होता है उस आकार में मैं बना रही हूँ। सारे लोइयाँ तोड़ के रख ली हूँ और इस तरह से गोल करते हुए इसको क्या करेंगे, एक कटोरी का शेप देंगे।
होता है ना कि कटोरी चाट है और इस तरह से मैं इसे कटोरी का शेप दे देती हूँ। अब ये जो हमारा चना का सत्तू जो बना के हमने रखा है, इसका एक बनाएँगे लड्डू। आप ऐसे भी इसमें डाल सकते हो, लेकिन ये थोड़ा सा भुरभुरा सा होता है ना तो ये निकलता है। लेकिन इस तरह लड्डू बना के जब हम रखते हैं तो बिल्कुल फूटता नहीं है और बहुत आराम से हो जाता है। तो चार पाँच जिसे हमने लोइयाँ तोड़ा है तो इस तरह से चार पाँच लड्डू भी बना के रख लेते हैं। अब इसमें एक लड्डू हम ऐड करते हैं और इस तरह से अच्छे से बंद करेंगे। फ्रेंड्स, बंद करने में बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करना, वरना जो तेल में तेल ख़राब हो जाएगा। और कचौड़ी तो भाई चलो एक ख़राब हुआ कोई बात नहीं, लेकिन जितना हम तेल ऐड करते रहते हैं ना तो तेल हमारा ख़राब हो जाता है जिसमें हम फ्राई करने वाले होते हैं। तो इसे बंद करने में बिल्कुल भी लापरवाही हमें नहीं करनी है, अच्छे से हम इसे बंद करेंगे, ठीक है। मेन सारी चीज़ों को अगर फॉलो करोगे तो आपका कचौड़ी सौ परसेंट बहुत अच्छा बनेगा। तो देखिए इस तरह से सारे हम लोइयाँ बना के तैयार कर लिए हैं। अब अब बारी है इसको बेलने की, तो हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे, बहुत दबा के हम नहीं बेलेंगे। अगर दबा के हम बेले ना तो जो हमारा जो लड्डू जैसा ऐड किए हैं तो ये अच्छे से नहीं होगा, फूट जाएगा। तो हमें फोड़ना बिल्कुल भी नहीं है पूड़ियों को, अच्छे से हम इसे, और देखिए इस तरह ना मोटा ना पतला, बिल्कुल मीडियम साइज़ से पूड़ी हमने बना के तैयार किया है। तो हमारी कचौड़ियाँ सब बेल के तैयार हो चुकी हैं। अब हम चलते हैं गैस के तरफ, जहाँ पे पहले से ही तेल इंतज़ार कर रहे हैं कचौड़े के, तो डाल देंगे एक एक करके इसमें। बिल्कुल लो फ्लेम पे है हमारा गैस। अब इसे धीरे धीरे करके इस तरह से ऊपर आने देते हैं। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा सा ये फूल रहा है, है कि ना। और जब मध्यम आंच पे बनाएंगे तो थोड़ी मोटी रहती है, अगर हाई फ्लेम पे आप बनाओगे तो कचौड़ियाँ आपकी हो जाएगी गोल्डन, लेकिन अंदर से जो कच्चे रह जाएंगे। तो कच्ची वाली कचौड़ी बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती है। अगर गरम गरम है तो एक दो खा लोगे, लेकिन ठंडा होने पे बिल्कुल भी नहीं खा पाओगे। तो देखिए बातों बात में कचौड़ियाँ हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसे निकाल देते हैं। तो ये हम निकाल रहे हैं, एक हमारे पास ये टोकरी है, तो इसमें हम निकालेंगे ना, क्योंकि इसमें होता है कि सिम ये मतलब सॉफ्ट नहीं होते हैं, बहुत अच्छे ज़्यादा लंबे समय तक खस्ता बना रहता है। इसलिए जहाँ तक हो सके इस तरह के कुछ बर्तन है आपके पास तो निकालिए, नहीं है तो आप पेपर पे निकाल लीजिए, टिश्यू पेपर पे निकालिए। तेल थोड़ा सा नॉर्मल होने देंगे, उसके बाद हम इसमें कचौड़ी डालेंगे। तो तेल थोड़ा नॉर्मल हो गया, फिर इसमें मैं डाल रही हूँ कचौड़ियाँ, क्योंकि अगर हम तुरंत डाल देंगे तो वही जैसे मैंने कहा कि ये कच्चे रह जाएंगे, हमें कच्चे बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो आप देख सकते हो ये भी बहुत अच्छे फूले हुए हैं।
ये बहुत ही आसानी से बन रहे हैं, आप देख ही सकते हो कितने आराम से ये बन गए हैं और इसमें कोई ताम झाम नहीं करा और ज़्यादा इसमें कोई मसाले भी नहीं है। अगर आपको अनहेल्दी है तो सिर्फ ये रिफाइंड ऑयल जो डालते हो, घी डालते हो, ये अनहेल्दी हो सकता है। बाकी चीज़ें चना दाल जो है ये भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और इसमें जो हमने हींग ऐड किया है सब्ज़ी में ये भी फ़ायदेमंद ही है। और आटा से बनाया है, अगर आप चाहो मैदा से बना सकते हो लेकिन मैदा अनहेल्दी हो जाएगा, तो आटा से ही बनाइए, ज़्यादा बनेगा बढ़िया। और ये देखिए लग ही नहीं रहा है कि ये आटा का है, बहुत अच्छे से हो गया है। अब इसे हम एक तोड़ के इसे थोड़ा सा इसमें जो सब्जी बना रखा है हमने, तो जिस तरह से हमें खाना है उस तरह से हम लगा के दे देते हैं आपको। और आप देखते हो कि कैसे ये टूट रहा है, बिल्कुल खस्ता है। तो मैं नीचे से आराम से तोड़ रही हूँ कि नीचे से अगर खुला है तो सारी सब्जियाँ इससे बाहर निकलेंगी। तो इस तरह से मैं इसमें सब्जियाँ डाल देती हूँ और कुछ सब्जियाँ किनारे किनारे से लगा देती हूँ। फ्रेंड्स, इसे एक बार खाइए इसे, जैसे आप सजा सकते हो प्याज, हरा धनिया, और आप इसमें नमकीन वगैरह भी ऐड कर सकते हो, जैसा आपको अच्छा लगे आप उस तरह से कर सकते हो। पर मैंने इसमें धनिया और हरी पत्ती, धनिया की हरी पत्तियाँ और थोड़ी सी प्याज ऐड किया है। तो अब देखिए इस तरह से आप खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स। आज की ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि कैसे बने थे। और ये देखिए कितना खस्ता बना हुआ है, मतलब ये लंबे समय तक आप शाम तक रख सकते हो।